क्या कांग्रेस और बीजेपी का कभी गठबंधन होगा? ये बड़ा सवाल यहाँ पर बना हुआ है। क्या माना जाए कि mallikarjun kharge यहाँ पर कभी मोदी सरकार के सामने झुकते नजर आएंगे? क्या कभी राहुल गांधी, सोनिया गांधी यहाँ पर कहीं ना कहीं देखा जाए तो बीजेपी के साथ आने की बात करेंगे? तमाम तरीके के सवाल इसलिए बन गए हैं क्योंकि जब कैम्ब्रिज पहुंचे राहुल गांधी तो वहां पर, अ, पीएम मोदी को लेकर लगातार तारीफों के पुल बांधने लग गए। यहाँ पर उनकी नीतियों की तारीफ की, उनके फैसलों की तारीफ की, उन्हीं सारी चीज़ों की तारीफ की उन्होंने जब भारत में होते हैं तो यहाँ पर लगातार सवाल उठाते नजर आते हैं। लेकिन देखा जाए जब वो बाहर पहुंचे तो उन्होंने वहां पर तारीफ कर दी। अब जिसके बाद ये कयास भर भर कर लगने लगे। लेकिन congress party एक अलग है, बीजेपी पार्टी एक अलग है, लेकिन कहीं ना कहीं अब ये जो सवाल उठकर सामने आए इसका जवाब भी जरूर आपके सामने पेश करेंगे और समझेंगे कि आखिरकार क्या है ये मुद्दा। तो नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका मेरे खास प्रोग्राम राजनीतिक गलियारा में। देखा जाए तो दो हज़ार चौबीस के चुनाव, लोकसभा चुनाव काफी ज्यादा अहम माने जा रहे हैं। हर कोई पीएम बनने की लाइन में लगा हुआ है कि उसे पीएम बनना है, अपनी सत्ता लानी है और यहाँ पर सत्ता पे काबिज होना है और पाँच साल तक राज करना है। जनता का क्या होगा, जनता के लिए क्या करना है, वो कोई मायने नहीं रखता, क्योंकि देखा जाए कि सत्तर सालों तक कांग्रेस भी थी और अभी काफ़ी सालों से यहाँ पर बीजेपी भी है, लेकिन यहाँ पर जनता जो हमेशा, अ, वो जनता जो रोड पर बैठी रहती है, जो लगातार यहाँ पर भीख मांगती है, जिसके पास दो वक्त की रोटी नहीं होती, वो तब भी परेशान थी, वो अब भी परेशान है। तो सरकार क्या कर रही है? अब बात यहाँ पर आई गठबंधन को लेकर कि क्या सरकारें साथ में होगी, लेकिन अगर यहाँ पर congress party साथ हो जाती है बीजेपी की तो पूरी तरीके से नामो निशान खत्म हो जाएगा congress party का, ये सवाल यहाँ पर है। लेकिन देखा जाए एक तरफ तो यहाँ राहुल गांधी ने bharat jodo yatra तो कर ली, फेमस भी हो गए, छवि भी बदल गई, पार्टी की छवि बदल गई उनकी खुद की। यहाँ पर उन्होंने एक सौ सत्तर दिन बाद अपनी दाढ़ी भी कटवा ली, लेकिन अब क्या, अब वो बिल्कुल भी सुर्खियों में नहीं बने हुए। जनता को कोई फर्क नहीं पड़ता राहुल गांधी कहाँ है, क्या कर रहे हैं। bharat jodo yatra तक फर्क पड़ता था कि कहाँ पहुंचे, कब तक पहुंचेंगे इस राज्य में, लेकिन अब कोई मायने नहीं रखता, भूल चुके हैं लोग राहुल गांधी को। तो क्या इस तरीके से वो प्रधानमंत्री बन पाएंगे? ये बड़े-बड़े सवाल लगातार यहाँ पर बने हुए हैं, तो इस बात पर ही चर्चा करेंगे। और जो सबसे बड़ा सवाल है, क्या गठबंधन होगा दोनों पार्टियों का दो हज़ार चौबीस चुनाव को लेकर? मेरे साथ कपिल है, तो यहाँ पर जानेंगे उनसे ही कि आखिरकार इस सवाल का क्या मायना निकाला जाए, क्या जवाब सामने आ सकता है। क्योंकि देखा जाए कपिल यहाँ पर तो जिस तरीके से राहुल गांधी ने वह बाहर विदेश में जाकर जो तारीफों के पुल बांधे हैं पीएम मोदी को लेकर, उन्हीं मुद्दों पर वो देश में घेरते नजर आते हैं। आखिरकार ये जो बदलापन है राहुल गांधी का, वो क्यों है?
देखिए, अगर जिस तरीके से आपने बताया कि सरकार की तारीफ की है वो कहीं ना कहीं चौंकाने वाला है। हालांकि ये नीतियों की तारीफ की है और नीतियों की तारीफ ऐसा नहीं है कि राहुल गांधी ने पहली बार की है या फिर कांग्रेस कर रही है, तमाम पार्टियाँ जो है वो पहले भी करती रहती हैं। हमने देखा था कि मुलायम सिंह यादव ने भी पीएम मोदी को आशीर्वाद दिया था कि वो एक बार फिर से प्रधानमंत्री बने। तो ये माना जा सकता है कि नीतियों की तारीफ जरूर हुई है, लेकिन पीएम मोदी की अगर तारीफ होती तो मुझे लगता है कि बवाल मच सकता था। और जिस तरीके से आपने कहा कि क्या बीजेपी और कांग्रेस साथ में आ सकते हैं, राजनीति की अगर बात करी जाए तो देखिए कुछ भी पॉसिबल है। ऐसे धुर विरोधी जो उम्मीद की जाती है कि कभी एक नहीं होंगे वो भी एक हो जाते हैं, तो यहां पर इस बात के कयास जरूर लगाए जा सकते हैं, लेकिन 2024 में तो एटलीस्ट ऐसा होता हुआ नहीं दिखाई देगा। आने वाले वक्त में हो सकता है कि ऐसा हो।
आ, लेकिन अगर जिस तरीके से यहाँ देखा जाए कि राहुल गांधी bharat jodo yatra की वजह से पूरे टाइम सुर्खियों में बने थे, हम लगातार कवरेज कर रहे थे उसकी, जनता तक पहुँचा रहे थे कि मध्य प्रदेश पहुँचे, क्या ऐलान किए, राजस्थान गए, क्या कुछ हुआ, लेकिन अब राहुल गांधी बिल्कुल सुर्खियों में नहीं है। यहाँ पर बिल्कुल कोई किसी को जनता को फर्क नहीं पड़ता कि राहुल गांधी क्या करे क्या नहीं, तो इस वजह से पॉसिबल है कि वो प्रधानमंत्री बहुत आसानी से बन सकते हैं। फिर
देखिए, उनके प्रधानमंत्री बनने का जो सपना है मुझे नहीं लगता कि पूरा होगा, क्योंकि अगर हम पूरा पॉलिटिकल सिनेरियो देखें तो जिस तरीके से ममता बनर्जी ने ऐलान किया कि कांग्रेस पर कोई भरोसा उन्हें रहा नहीं है, इस तरह के बड़े आरोप उन्होंने लगाए हैं। और आप ये भी देखिए कि congress party bharat jodo yatra करने के बाद कहाँ पहुंची, रायपुर में अधिवेशन हुआ, वहां कोई बड़ा फैसला नहीं हुआ, ना ही ऐसी चीजें देखने को मिल रही हैं कि आने वाले वक्त में उन्हें प्रधानमंत्री के तौर पर पेश किया जा सकता है। जयराम रमेश से लेकर अगर किसी पॉलिटिकल पार्टी के नेता ये बोलते हैं कि वो फला मंत्री जो है वो ये बनना चाहिए, तो पार्टी के नेताओं का तो काम है ना समर्थन में बोलना, वो विरोध में तो नहीं बोलेंगे। तो मुझे ऐसा लगता है कि जो चर्चाएँ बीते कुछ दिनों पहले तक थी, जिन सर्वे में उछाल देखने को मिला था, अब मुझे लगता है कि वो सिर्फ चर्चाओं भर के लिए ही रह गया है। क्योंकि आप देखिए कि वो कैम्ब्रिज पहुंचे, हालांकि उनका पर्सनल मुद्दा है कि वो कहां घूमने जा रहे हैं, लेकिन कानपुर देहात की घटना जब होती है तब ना ही प्रियंका गांधी पहुंचती हैं, ना ही राहुल गांधी पहुंचते हैं। सोनिया गांधी को हमने देख ही लिया कि उन्होंने बोला कि मैं सक्रिय राजनीति से जल्द संन्यास लेने जा रही हूं, और खड़गे जो है वो राष्ट्रीय अध्यक्ष है, तो मुझे नहीं लगता कि वो इस तरीके की चीजों में इन्वॉल्व होंगे, ना ही पहुंचेंगे। तो अब पूरा सिनेरियो देखने के बाद मुझे लगता है कि इस बात की सिर्फ चर्चा हो रही है और राहुल गांधी जो है वो धीरे-धीरे करके इस ल-, इस रेस में पीछे होते जा रहे हैं।
यानी कि यहाँ पर एक और बड़ी जानकारी सामने आई थी, कहा जा रहा था जो आपने भी कहा कि सर्वे में जो उछाल देखने को मिला वो कहीं ना कहीं घटता हुआ नजर आ रहा है। अब सुबह एक बड़ी जानकारी सामने आती है जिसमें कहा जाता है कि पीएम मोदी का ग्राफ एक बार फिर से बढ़ गया, राहुल गांधी का ग्राफ घट गया और ममता बनर्जी के लिए तो बुरी खबरें लगातार सामने आ रही है, क्योंकि ममता बनर्जी तो पता नहीं कितने सालों से चाहती है कि पूरे देश की सत्ता उनके हाथों में हो। तो अभी जिस तरीके से आपने यहाँ पर रिपोर्ट भी साझा की है ममता बनर्जी को लेकर, तो क्या कुछ उसको लेकर यहाँ पर खास जानकारियां सामने आई?
तो जिस तरीके से आपने सवाल पूछा ममता बनर्जी पर, मैं बस यही कहना चाहूंगा कि एक उपचुनाव हुआ, उसमें उन्हें हार नसीब हुई और उसके बाद वो ये कहती हुई नजर आई कि मैं इस हार का हार का जो दोषी है वो किसी को ठहराऊंगी नहीं, लेकिन बीजेपी के खिलाफ कांग्रेस है, ये बात जो है वो कांग्रेस को तो एटलीस्ट नहीं कहनी चाहिए, क्योंकि जिस तरीके की नीतियां जो है वो बीजेपी बनाती है, वैसी ही कुछ नीतियां कांग्रेस भी बनाती है। तो बीजेपी और कांग्रेस को एक घट एक कटघरे में खड़ी करती हुई नजर आई और यही वजह थी कि उन्होंने कहा कि मैं कांग्रेस के साथ जो है वो बिल्कुल भी नहीं जाऊंगी, अकेले जो है वो चुनाव लड़ती हुई नजर आऊंगी। तो अब अगर माना जाए कि ममता बनर्जी ने कह दिया कि मैं अकेले चुनाव लड़ूंगी, मायावती का अगर हम अभी देखें चूंकि उनका गठबंधन भी नहीं हुआ है, वो कह रही है कि अकेले चुनाव लड़ूंगी। अखिलेश यादव भले ही एक दो दलों का समर्थन लेकर चल रहे हैं, लेकिन उससे बड़ा कुछ होने वाला नहीं है। तो ये
लेकिन यहाँ पर अगर देखा जाए तो अभी जो तीन जगह पे चुनाव हुए, त्रिपुरा, नागालैंड और यहाँ पर मेघालय, जिसमें से दो जगह पर बीजेपी ने अच्छी खासी जीत हासिल की, मेघालय में नहीं कर पाई, लेकिन यहाँ पर बीजेपी की तरफ से संदेश भेज दिया गया है एनपीपी को कि आपको हम आपका समर्थन करेंगे, तो हो सकता है गठबंधन से भी वहाँ पर बीजेपी की सरकार बन जाए। अब इस बीच सचिन पायलट के बयान सामने आए, उन्होंने कहा कि जो हमें आत्म यहाँ पर आत्मचिंतन करना पड़ेगा, हमारी कमियाँ थी जिसकी वजह से हम हारे, अपने वो राज्य हार गए जहाँ हम पहले जीता करते थे, तो इस तरीके की बातें कही गई। लेकिन देखा जाए यहाँ पर हम सचिन पायलट को लेकर ही मैं पहले सवाल कर लेती हूँ, फिर अगला सवाल रखूंगी। तो सचिन पायलट ने इस बात को माना कि उनकी हार अपनी ही पार्टी की कमियों की वजह से हुई, लेकिन यहाँ पर राहुल गांधी, खड़गे, सोनिया गांधी ने कहा कि ईवीएम की गड़बड़ी की वजह से हमारी हार हुई है और खड़गे ने यह भी कहा कि हम तो कम सीटों पर ही उतरे थे इसलिए हमारी हार हुई है। तो आप अपनी गलतियां गिनवा रहे हैं, कमियां गिनवा रहे हैं, फिर आप अपने आप को सही भी साबित करें, तो आपको नहीं लगता कि यहाँ पर कंफ्यूज बैठी है congress party?
देखिए, आपने जो ये वाली बात कही जिसमें खड़गे कहते हुए नजर आए थे कि हमने कम सीटों पर चुनाव लड़ा इसलिए हम हार गए। अब उनसे किसने कहा था कि आप कम सीटों पर चुनाव लड़िए, क्योंकि तीन जगह पर चुनाव हो रहा है, अब आने वाले छह राज्यों में चुनाव होगा, तो क्या आप इसी तरह की बात कहते हुए नजर आएंगे? और बतौर राष्ट्रीय अध्यक्ष इस तरह की बात कहना कहीं ना कहीं कांग्रेस के लिए बैकफुट पर जाने जैसा है। सचिन पायलट की अगर बात करी जाए तो उन्हें शायद ऐसा लगता है कि पार्टी के अंदर तमाम कमियां हैं, हालांकि इनको लेकर वो खुलकर सामने नहीं आ सकते हैं और ना ही आएंगे जब तक वो पार्टी में रहेंगे, लेकिन वो ये लगातार कह रहे हैं कि कांग्रेस के अंदर बड़ी कमी है और अगर ये कमियां सही नहीं होती हैं तो आने वाले, ऐसा नहीं है कि वो कांग्रेस राजस्थान से हट जाएगी, क्योंकि राजस्थान में जाना लगभग तय है और ये बात पायलट भी कहीं ना कहीं दबी जुबान से कह चुके हैं। लेकिन मध्य प्रदेश की बात करी जाए, कर्नाटक की बात करी जाए, तमाम जगह पर चुनाव है और ऐसे में पायलट जो है वो एकमात्र ऐसे नेता हैं जो कमियां बता रहे हैं। वैसे खूबियां हालांकि कांग्रेस की अगर बात करी जाए तो कुछ खास है नहीं, लेकिन कमियों की अगर बात करी जाए तो कोई और नेता हमने आजकल देखा नहीं है जो इस तरह की बातें कर रहा हो।
यहाँ पर अब दूसरा सवाल ये आ जाएगा, देखा जाए पायलट की बात हो गई यहाँ, लेकिन यहाँ पर सिंधिया सिंधिया जो यहाँ पर कहीं ना कहीं अब बागी नेता के तौर पर देखे जाते हैं, गद्दार उन्हें यहाँ पर congress party कह देती है और एक तरफ congress party में उनकी वापसी को लेकर तमाम तरीके के कयास यहाँ पर लगते हैं। लेकिन अब सिंधिया ने यहाँ पर वो तीनों जगह जो congress party हारी है उसको लेकर उन्होंने कहा कि हमने देख लिया कि राहुल गांधी का लुक बदला नहीं बदला वो अलग बात है, लेकिन यहाँ पर congress party का लुक पूरी तरीके से बदल गया। जब यहाँ सेमीफाइनल में ही इस तरीके से हार गई तो फाइनल क्या ही जीतेगी। तो क्या सिंधिया की बात को कहीं ना कहीं गौर करना चाहिए congress party को कि आपके जो नेता आपको छोड़ के गए वो वापस इसलिए नहीं आ रहे क्योंकि आप अभी भी कुछ नहीं कर सकते यहाँ पे।
बिल्कुल सिंधिया की बात में दम है। सिंधिया जो कह रहे हैं वही पायलट कह रहे हैं, कुछ दोनों की बात में अलग नहीं है। हालांकि बड़ा फर्क यह है कि सिंधिया पार्टी छोड़ चुके हैं और पायलट अभी भी पार्टी में है। आप ये देखिए कि गुलाम नबी आज़ाद जब पार्टी छोड़ते हैं या फिर कोई भी कांग्रेस में पार्टी जो नेता है वो पार्टी को छोड़ता है तो वो यही कहता है कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम इस पार्टी में है कि लोगों की बात नहीं सुनी जाती है। और अगर बीजेपी की हम बात करें तो देखिए किस तरीके से अगर कोई अधिवेशन होता है या फिर कोई भी कार्यक्रम होता है उसमें जेपी नड्डा, मोदी, योग, इवन अगर योगी की बात करी जाए, वो मुख्यमंत्री यूपी के हैं लेकिन प्रचार करने देखिए तीन राज्यों में जाते हैं और वहां पर जीत भी हासिल होती है, तो साफ तौर पर कमी यही है।
तो एक आखिरी और छोटा सवाल जो हमारी शुरुआत थी कांग्रेस बीजेपी के गठबंधन को लेकर, अगर ऐसा इन फ्यूचर होता है, ऑफर रखा जाता है कांग्रेस की तरफ से स्पेशली, तो क्या बीजेपी इस ऑफर को मानेगी या नहीं?
देखिए बिल्कुल मानेगी, क्योंकि अगर कांग्रेस जो है वो ये बोलती है कि हमसे गठबंधन कर लीजिए, क्यों तो ऐसे वक्त में बीजेपी को, बीजेपी चाहेगी कि वो गठबंधन हो जाए और कहीं ना कहीं कांग्रेस का फिर खात्मा हो जाएगा, यानी कि गठबंधन होगा, चुनाव में जीत हासिल होगी और कहीं ना कहीं जो पॉपुलैरिटी है कांग्रेस की वो खत्म हो जाएगी। तो मुझे लगता है कि अगर कांग्रेस ये प्रपोजल लेकर बीजेपी के पास पहुंचेगी तो बीजेपी जरूर हाँ बोलेगी।
जी शुक्रिया कपिल। यहाँ पर देखा जाए तो काफ़ी तरीके की और तमाम जानकारी हमने आपको अपने खास प्रोग्राम में दी और उम्मीद करते हैं कि आपको पसंद भी आएगा। लेकिन यहाँ पर अपनी राय इस पर ज़रूर रखिएगा कि क्या बीजेपी संग congress party गठबंधन करेगी, क्या बीजेपी इस बात के लिए राजी होगी 2024 चुनावों को लेकर। बाकी इसी खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।